दोस्तों आज डेट है 3 अप्रैल 2024 और ITR 1, ITR 2, ITR 4 के फॉर्म आ गए हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपको आईटीआर फाइल करते समय इस बार दिखाई देगा। अगर आपको बिजनेस इनकम है, professional इनकम है और आप आईटीआर भरने जाते हो तो आपको इस तरीके का एक सवाल पूछा जाएगा कि क्या आप नए टैक्स सिस्टम से ऑप्ट आउट होना चाहते हो। यहाँ पर नो और एस का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। जो दूसरे आईटीआर होते हैं वहां पर डायरेक्टली आप सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन ITR 4 और ITR 3 अगर आप चूज करोगे तो आपको यहाँ पर तीन चार ऑप्शन दिखाई देंगे। अगर नया टैक्स रिग में आप चुनना चाहोगे ITR 3 में या ITR 4 में, मान लो आपको बिजनेस इनकम है, ITR 3 या 4 आप फाइल कर रहे हो और नया टैक्स सिस्टम चुनना चाहते हो, तब तो नो पर आप क्लिक कर दो और आगे बढ़ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप पुराना टैक्स सिस्टम ही कंटिन्यू करना चाहते हो तब यहां पर आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा, एडिशनल प्रोसेस भी करना पड़ेगा। जैसे ही आप यस पर क्लिक करोगे विद इन ड्यू डेट या yes but beyond due date, तब आपको यहां पर डेट ऑफ फाइलिंग और देखिए एक्नॉलेजमेंट नंबर डालना पड़ेगा फॉर्म नंबर 10IEA का। ये कब भरना पड़ेगा? जब आप ओल्ड टैक्स सिस्टम में कंटिन्यू करना चाहोगे तो। और ये सिर्फ उनके लिए है जिनको बिजनेस इनकम और professional इनकम है। और इस फॉर्म को आपको सबसे पहले सबमिट करना होगा, उसके बाद आईटीआर फॉर्म भरना है। अब ये फॉर्म कहां पर दिखाई देता है जल्दी से मैं आपको बता देता हूं। ऊपर आपको यहाँ पर ई फाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें आइए, सेकंड ऑप्शन है इनकम टैक्स फॉर्म्स, इस पर जाओ और फाइल इनकम टैक्स फॉर्म्स इस पर क्लिक कर दो। इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर टैब है person with business professional income और यहाँ पर नीचे देखिए determination of tax in certain special cases form number 10IEA, ये वाला टैब है, ये वाला ऑप्शन है। नीचे देखिए यहाँ पर दिया गया है कि application for exercise withdrawal of option under section 115 BAC of income tax act 1961। तो ये वाला फॉर्म है, इसे ही आपको भरना है। यहाँ पर फाइल नाउ का बटन आपको दिखाई देता है, इस पर क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है। अब एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से भरना है इसका सेपरेट डेमो हम बनाएंगे। अभी फिलहाल जस्ट आईटीआर फॉर्म आए हैं और ITR 3 तो अभी भी नहीं आया हुआ है। तो जैसे ही ITR 3 आ जाता है उस फॉर्म को भी हम देख लेते हैं और उसके बाद ये फॉर्म किस तरीके से भरा जा सकता है उसका डेमो हम बना देंगे। अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। फॉर्म नंबर 10IEA कैसे भरा जा सकता है उस वीडियो का लिंक यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। इनकम टैक्स से रिलेटेड दूसरे वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन पर आपको इनकम टैक्स का प्लेलिस्ट दिखाई दे रहा होगा। असेसमेंट ईयर 2024-25 का क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। धन्यवाद।